तब बिना ड्राइवर 78 किलो मीटर तक चली माल गड़ी देविच वड़ा अपडेट सम्णे आया है जसते विच हुण फिरोजपुर ड्वीजन दे DRM देवलो वड़ी कारवाई कर दे होए कठुआ दे स्टेशन मास्टर नुवी सस्पेंड कार दिता गया है तेशन दे नाली पांज होड लोका दे उते वी वड़ी कारवाई रेलवे विपार्ग देवलो किती गई है कुल 6 लोका नो इस मामले दे विच सस्पेंड कार दिता गया है ते लगा तार होन इस मामले दे कारवाई किती जा रही है दास दिये कि बिते दिना एक माल गड़ी 78 किलो मीटर तक बिना गाड अते बिना ड्राइवर तो चाल पहन दिया है हाला कि जदो पठान कोड़ दे कोल पहुंच दिया था इस दी सपीड जो है 70 तो 80 किलो मीटर प्रती कंटा दे साब नार दर्ज किती जा दिया उस तो बाद लगातार प्रशाशन नूँ हथा पैरादी पह जा दिया रेलवे विपाग दे वलो वड़ी कारवाई कर दे होए इस नूँ दसुहा दे उची बजी कोल जाके रोक लेया जान दा हाला कि इस दुरान कैया जा रहे है कि रेलवे विपाग दे वलो लाइन दे उ इसी ता जो इस दी सपीड नो कंट्रोल कीता है जासके हलांकि उची बसी स्टेशन दे उत्ते क्या जा रहे कि कुछ टाइम पहला एक पसेंजर गड़ी आउंदी है ता उस दे ड्राइवर जो है ओ अपनी बहादरी दिखाऊंदा अते इस दे इंजन दे विच चाड़ जांद हुआ उन्ची बजी तक बीना ड्राइवर बीना गार तो इमाल गड़ी पहुंची सी खला कि जिस समें एमाल गड़ी ओत trop रवाना होंदी आपके इसनोँ डी रेल करंदीवी योजना बनाई गई गई शी यानि की लाइन तो उतारंदीवी इसनोँ योजना बनाई गई गई शी पर रेल्वेवी पाग देवकोर लगातार अजे हे एक्वीपमेंट सी जिस दे नाल किया जा रहे कि इसनों रोक या जा सक्दा सी ता दास दिये कि हुण रेलवे वी पार्ग दे वलो जदों बहादरी दिखाई गई कुछ मुलाजमा दे वलो रेलवे दे बहादरी दिखाई ता इस ट्रेन नूं कंट्रोल करके रोक लिया गया ता दास दिये कि हुण इस मामले दे वीच रेलवे वी पार्ग वलो वड़ी कारवाई किती गई है ते 6 लोकान mentionedmade लो इस दे वीच कुल सस्पेंड और दिता गया, जिस दे वीच कट हुआ था स्टेशन मास्टर वी शामिल है के आ जारे कि ट्रेन दे दोंएंजन बंध सी आ करने के लिए रेलवे बोर्ड ने एक उच तरी जाज बिठाई है जाज के सभी मिंबर आज कठवा में इंक्वारी कर रहे हैं जाज उने के पस्चात ही इनके काड़ों का कुछ पता चल पाएगा जो आप बता रहे हैं चाह पीन उतराता इस नहीं है ड्राइवर को वहां पे रूद चेंज उने वाला था चाह पीने वाली और जो यह कह रहे हैं कि इंजन चालू था, वकली पाइजन बंद दा कारण के साथ कारण के लिए इनक्वैरि कमिटी है वहां पर इनक्वैरि कर रही है है और जल्द ही इनकी कारण का पता चल जाएगा करेंगे लेकि ड़े jsा पूरी प्लानिंग करी हम लोगों का control रूम होता है पूरा कंट्रोल सेनटर होता है तरह तरह के कंट्रोल होता है ऑ्परिसंस का कंट्रोल होता है का kanneton होता है क disparity होते हैं तो हमारी सुबह टीम जैसे ही पात बजे हम लोगों को पता चला कि ऐसी कोई इंसिडेंस हुई है मैं और मेरी टीम सारे लोग कंट्रोल में पस्तित थे उस समय और हम सभी लोग एक छण का उसको मोनिटर कर रहे थे साथ में उसकी वीडियो वनवा रहे थे कहां पर क् टेक्निकल डिटेल्स किस यार में कितना ग्रेडियंट है क्या पर पॉइंट टॉसिंग से कहां पर अप्लाइन में गाड़ी है कहां पर डाउन लाइन में गाड़ी है तो इस तरह की सारी इंफॉर्मिशन गैदर करने के बाद में हम लोग उसको क्लोजली वाच कर रहे थे और इस चीज का इंतजार कर रहे थे कि गाड़ी की गती जो है थोड़ी धीमी हो इसके बाद इसको अगर कहीं डिरेल करना पड़ जाए तो इसको कहां पर किया जाए हलाग हम लोग आस्वस थे कि सायट डिरेल करने की जुरत नहीं पड़ेगी क्योंकि कई चीज़ें हमने लोगों रास्ते में प्रयास किए हैं आफट किए हैं हम लोग उने रेल पर मिठी डाली है और भी कई तरह के व्योधान गाड़ी के आगे पैदा की है जिससे कि उनकी गती को धीमी हो अंतता हम लोगों की जो टीम की जो मेनत थी वो रंग लाई और हम लोग उस रेल को उस बसी के आते आते उसको हम लोग जो है रोक पाए लेकिन जब एक बार गाड़ी चल दी वहाँ पर उसके बाद करेल की स्रीपर अगर लगाएंगे तो गाड़ी अपने आप ही डीरेल हो जाएगी तो इस तरह की कोई बेवस्ता नहीं कर दिये हैं और इसके आगे भी अभी कुछ जैसे भी कमेटी की रिपोर्ट आएगी उसके आधार पर जो भी जो भी लोग उत्तरदाई ठहराए कि उनके पर जरूर कड़ी से कड़ी अक्कारवाई की जाए इसमें च्छे लोगों में एक स्टेशन मास्टर हैं कट हुआ कि और एक पॉइंट्स में हैं कट हुआ कि दोनों एलपी और एलपी हैं चार लोग यह हो गए इसके साथ जो आंके ट्रैफिक इंस्पेक्टर थे ज हाँ पर जिनका भी जुड़क्षन था उन टी आई को भी का मलब लोको पाइलट ड्राइवरी बोलते हैं उसको और साहया के लोको पाइलट एलपी उसको बोलते हैं तो उन दोन किलोमेटर गाड़ी चल चुकि करीब गाड़ी चली है कैसे लोग कह रहा थे बिजली के साथ नंए ठेल दीजली दो यहों क्यादा की जो जो यूपार पिजली के तारों से हम लोग जो बीजली लेते हैं वे छिप्ट लोकों के लिए चो कि यह इन्ज़न था इसके लिए उसको अगर ईन क्या सक्त एसको वहшей य। लोकता तो साब नो ब्ली ृत्वक ने लेकिन इस के करना पड़ जाए तो उसके बाद क्या होने वाला नहीं पता था कुछ डिब्बे उचल के ऊपर भी जा सकते हैं तो इसलिए हमने साउधानी बरतने के लिए उन बिजली के तारों की प्रवाहित को बंद किया था